सो हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Munendra singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो में। और आज की वीडियो चौथी वीडियो होने वाली करियर Option वाली सीरीज़ की। सो, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे जैसे जैसे हमारे डिजिटल रिवॉल्यूशन आ रहा है, डिजिटल वर्ल्ड हमारा आ रहा है, तो उसी से रिलेटेड हमारा एक फील्ड है हमारा जो कि biology प्लस मैथ दोनों बच्चों के लिए, दोनों क्लास वाले बच्चों के लिए, दोनों के लिए है। तो वो हमारा फील्ड है bioinformatics फील्ड, जो कि लाइफ साइंस से रिलेटेड है और ये बहुत ही इमर्जिंग फील्ड है हमारे आने वाले डिजिटल रिवॉल्यूशन वाले वर्ल्ड में। सो, चलिए इसके बारे में बात करते हैं, ये क्या है, कैसे है और इसके क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसका एडमिशन प्रोसीजर कैसे क्या है, कौन कौन से कोर्सेज हैं, इन सब के बारे में बात करते हैं। तो चलिए इधर उधर देखना बंद कीजिए और काम का काम की बात कीजिए। तो यार bioinformatics, सो सबसे पहले bioinformatics है क्या? सो जो bioinformatics है वो दो वर्ड से मिलके बना हुआ है। पहला bio plus informatics. So bio means यानी कि लिविंग और लाइफ, तो यानी कि और इन्फॉर्मेटिक्स यानी कि हमारा इन्फॉर्मेशन। सो biology में हमारे जितने भी हमारे लिविंग क्रीचर्स होते हैं, लाइफ जितने भी जिनमें होती है, तो उनकी जेनेटिक और मॉलिक्यूलर इन्फॉर्मेशन को डिजिटली सेव करना, वो हमारा किस फील्ड के अंदर आता है, वो हमारा bioinformatics फील्ड के अंदर आता है। और जहाँ पर हम स्टडी यही करते हैं कि लिविंग जितनी लिविंग क्रिएचर्स होते हैं उनकी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन, मॉलिक्यूलर इन्फॉर्मेशन को हम पढ़ते हैं और जिसके बारे में हम सीखते हैं। तो जो फील्ड ये इन सब के बारे में सिखाता है वो हमारा होता है bioinformatics. एंड यार जो bioinformatics का जो एप्लीकेशन क्या है, तो वो बेसिकली जितने भी हमारे जो इन्फॉर्मेशन जो हमने गैदर की जहाँ यहाँ वहाँ से, तो वो इन्फॉर्मेशन को ये bioinformatics एक जगह पर गैदर करके रखता है। और इसके बाद जो हमें स्टडी में यानी कि जो साइंटिस्ट वगैरह होते हैं जिनको फर्दर research के लिए ज़रूरत होती है हमारे जितने भी हमारे जैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की, मॉलिक्यूलर और इन्फॉर्मेशन की, तो वो ये चीज़ ये प्रोवाइड करता है, bioinformatics इस चीज़ को प्रोवाइड करता है, जहाँ पर ये हेल्प करती है। तो यार bioinformatics फील्ड से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन देने से और डिटेल देने से पहले मैं एक प्रोजेक्ट के बारे में बताना चाहूँगा, जिस प्रोजेक्ट के बारे में जानकर आपको पता लगेगा कि bioinformatics की ज़रूरत क्यों थी और bioinformatics की ज़रूरत क्यों है। सो यार उस प्रोजेक्ट का नाम था Human genome project, जिसकी शुरुआत 1990 में हुई और जिसमें हमारे जो एक क्या था, एक इंटरनेशनल research एफर्ट प्रोजेक्ट था, जिसमें हमारे यूएस, ब्रिटेन, कनाडा, न्यूजीलैंड जैसे देश शामिल थे। एंड इसका जो एम था वो एम था कि हमारे टोटल ह्यूमन जीनोम की जो इन्फॉर्मेशन है उसको गैदर करें। तो वो कहीं ना कहीं तक, कहीं हद तक वो सक्सेसफुल भी रहा ये प्रोजेक्ट, जहाँ पर हमारे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने 90% जीनोम इन्फॉर्मेशन को गैदर कर लिया था। लेकिन वन पर वन थाउजेंड की जो एरर रेट की वजह से जितना भी हमारा 90% इन्फॉर्मेशन गैदर की थी वो 28% पे आके फॉल हुई। एंड अगर मैं बताऊं कि जो हमारे जीनोम में, ह्यूमन जीनोम में वो हमारे कितने 3.2 बिलियन बेस पेयर सीक्वेंस होते हैं। सो उस इन्फॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए हमें 200 प्लस क्या चाहिए, टेलीफोन डायरेक्टरी जैसी जो 500 पेजेस की, 500 पेजेस की जो टेलीफोन डायरेक्टरीज होती हैं वो 200 प्लस किताबें चाहिए, बुक चाहिए, उनमें हमारी जाके वो इन्फॉर्मेशन पहली बात तो स्टोर होगी। अगर हालांकि पढ़ते नहीं है इतनी बुक कौन पढ़ेगा वैसे, अगर उसे आप पढ़ने बैठ गए तो आपको जैसे कि आप एक वर्ड एक पर सेकंड और एक लेटर पर सेकंड के हिसाब से अगर पढ़ोगे तब भी आपको 100 साल लग जाएंगे उसको पढ़ने में।
तो यार इतनी इन्फॉर्मेशन और इतनी कॉम्प्लेक्सिटी के साथ कौन करेगा? तो उस चीज़ को और पेपर लोड को हटाने के लिए हमारा क्या bioinformatics में और ये बेसिस वगैरह बनाई गई। एंड सोचो यार कि जितने भी हमारे पेपर्स, जितने हमारी इन्फॉर्मेशन के अंदर है, अगर वो खो गए या कुछ हो गया किताबों को, तो जितनी भी हमारी मेहनत है वो सब एकदम ख़राब हो जाएगी। तो यार पेपर लोड उठाने के लिए, कॉम्प्लेक्सिटी कम करने के लिए, जितनी भी हमारी इन्फॉर्मेशन हमने गैदर की है तो वो इजीली एक्सेसिबल हो सबके लिए, तो उसके लिए उसे डिजिटली रखा गया और वो इन्फॉर्मेशन सबके लिए आसानी से प्रोवाइड हो सके। तो उसके लिए वो हमारे ब्रांच जिसमें हम कर सकते हैं वो हमारी bioinformatics. तो यार उतनी सब जद्दोजहद के बाद हमारा Human genome project अप्रैल 2003 में जाके कंप्लीट हुआ। और जितनी भी यार हमारी इन्फॉर्मेशन थी वो डिजिटली थी, तो उससे हमारे जितने भी साइंटिस्ट वगैरह जो काम करना चाहते हैं, फर्दर स्टडीज़ research करना चाहते हैं, तो वो इस इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं और अपनी स्टडीज़ को कर सकते हैं, research को कर सकते हैं। हम बात करें कि आप इस कोर्स को परस्यू कैसे कर सकते हो, तो बेसिकली आप टेन प्लस टू अगर आपने मतलब उसके बाद आपका परस्यू कर सकते हो। इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं बता दूं कि टेन प्लस टू आपने किसी भी मतलब या पीसीबी या पीसीएम से यानी कि साइंस स्ट्रीम से की हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। एंड जो आपके जो आप इससे इसके बाद बीएससी कर सकते हो, बीएससी ऑनर्स कर सकते हो bioinformatics में, बीएससी इंफॉर्मेटिक्स कर सकते हो एंड बीटेक भी कर सकते हो, मैथ्स वाले स्टूडेंट्स हैं तो इसके आगे मतलब जो जो हमारे नॉर्मल जो बैचलर्स डिग्री है आप इसमें कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद अगर आप इसमें मास्टर्स करना चाहते हो मास्टर्स भी हो जाता है। एंड उसके लिए आपको क्या है, अगर कॉलेज में जो एडमिशन लेने के लिए आपको पता ही है कि हमें जो और मतलब गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो उसके लिए आपको गेट जैसे एग्ज़ाम क्लियर करने पड़ेंगे। नीट और जेई के बेस पे बेसिस पे भी आपको वो एडमिशन देते हैं। वहीं यार जो प्राइवेट कॉलेज है उनकी जो मेरिट लिस्ट होती है उसके हिसाब से आपको उसमें एडमिशन हो जाता है। एंड उनके जो पर्सनल एग्जाम्स होते हैं, जो मतलब प्राइवेट कॉलेज होते हैं, वो अपने खुद एंट्रेंस एग्जाम कराते हैं, तो उसके बेसिस पे भी आपका एडमिशन हो जाता है। अगर मैं बात करूँ कि इसके बाद ना आप मास्टर्स के बाद आप पीएचडी भी परस्यू कर सकते हो, इसमें करने के लिए research वगैरह करने के लिए आप पीएचडी परस्यू कर सकते हो, आपको अच्छी सैलरी मिलेगी। वहीं आपके जॉब सेक्टर बता दूँ कि आप कहाँ कहाँ पे काम कर सकते हो, तो बेसिकली हमारे research इंस्टीट्यूट्स हुए, बायोमेडिकल कंपनीज़ हुई, बायो बायोलॉजिकल जितनी भी हमारे फार्मास्यूटिकल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो सब में आप काम कर सकते हो। एंड एज आप bio सब bioinformatics software developer के तौर पे काम कर सकते हो, आईटी सेक्टर्स में काम कर सकते हो, जहाँ पे आपको अच्छी सैलरी भी मिलेगी। एंड जैसे कि नॉर्मली मैं बीएससी के बाद आपको सैलरी बता दूं तो आपको वही पंद्रह से बीस हज़ार रुपये यानी कि तीन से तीन से चार लाख रुपए पर पर एनम की सैलरी आपको मिल सकती है। मास्टर कर लोगे तो उसके बाद आपकी स्किल्स एंड स्किल सेट के ऊपर नॉलेज के बेस पे आपकी सैलरी बढ़ती रहती है। पीएचडी करने के बाद आपको पता ही है कि जैसे कि जितने जैसे ना हमारे जितको जितनी नॉलेज होती जाती है उसके हिसाब से हमारी सैलरी भी बढ़ती है एंड एक्सपीरियंस होता है तो उस हिसाब से हमारी सैलरी प्लस स्किल सेट वगैरह सब इंप्रूव होता है, तो उस हिसाब से हमारी सैलरी भी बढ़ती है। तो यही सब था आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना, subscribe करना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।